लेक्स रिवाइड सम्थिंग ताइमूर ताइमूर का सन ताइमूर का बीटा मिरन शाह थे और मिरन शाह बाबुर के बाबुर के ग्रेट ग्रेट ग्राइड फादर थे अगर बाबुर का देखा जाए तो बाबुर के फादर थे उमर शेक बाबुर के फादर थे उमर शेख और उसके बाद उमर शेख के बाद उनके जो फादर के फादर थे फादर के जो फादर थे वो अबु सेथ थे जो बाबुर के ग्रांड फादर थे और मुहम्मद मिर्दा बाबुर के ग्रेट ग्रांड फादर थे मुहमद मिर्दा बाबुर के ग्रेट ग्रांड फादर थे और मेरंशा बाबुर के ग्रेट ग्रांड फादर थे और जो मेरंशा थे वो किन के बेटे थे ताइमूर के बेटे थे जो मेरंशा थे वो किन के बेटे थे ताइमूर के बेटे थे अगर देखा जाए तो बाबर की पिता कौन थे अब बाबर की पिता उमर्शेथ थे और फिर बाबर की दादा जो थे वो अबुसेथ थे बाबा के पर दादा कौन थे बाबा के पर दादा मुहमद मिर्दा थे and then baba के लकड़ दादा या great great grand grand dada कौन थे miran sha. और miran sha किन के बेटे थे? टाइमूर के बेटे थे तो great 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 grandfather बाबुर के कौन हुए टाइमूर Then let's start our next topic Mughal Military Companions Mughal Military Companions That make this diagram in your copy And after that Mughal Military Companions Babu, the first Mughal Emperor 1526 1526 से 1530 तग Babu ने राज किया जो 1st Mughal Emperor थे वो And succeeded to the throne of Farghana in 1494 When he was only 12 years old And 1494 में Farghana 1494 में Farghana Rajika उन्हें उत्रादिकार प्राप्त किया और उन्हें केवर 12 years थी क्या हुआ था? जब बाबुर पहले Mughal शाशक थे 1st Mughal Emperor थे तो उन्होंने क्या जीता? Throne of Farghana मतलब Farghana का throne राजगदी जीती वहां की 1494 थे और वो तब कितने साल के थे? वो 12 years old थे वो तब कितने साल के थे? 12 साल के थे अग, अग, He was forced to leave his ancestral throne due to the invasion of another Mongol group the Ujjbeg क्या हुआ? कि उन्हें force, Mongolों की जो, Mongolों का जो गृप था, उन्होंने उनको force के, Mongolों की जो गृप से, उसमें, उजबेगों के आक्रमण के कारण उसे अपनी ancestral throne मतलब पैत्रिक पैत्रिक का throne गदी को छोड़ना पड़ा था उन्हें force किया गया कि वो अपने पैत्रिक पिता के दादा की जो गदियां है उनको छोड़े due to the invasion of another Mongol group किस कारण उन्हें छोड़ना पड़ा था उजबेगों के आक्रमण के कारण उन्हें ये गद्दी छोड़नी पड़ी थी मंगोलों की जो दूसरी शाका थी जो मंगोलों की जो another group था मंगोलों का और उजबेगों के आक्रमण के कारण उन्हें ये छोड़ना पड़ा था उन्हें पैक्तर उनका जो ancestral throat था उन्हें लेफ्ट करना पड़ा After years of Benring he seized Kabul in 1504 और after years of Benring मतलब काफी बर्शों तक Benring मतलब खुनना भटगने के बाद उन्होंने 1504 में काबुल पर 1504 में काबुल पर seized किया मीज की कबदा कर लिया और in 1526 he defeated the Sultan of Delhi Ibrahim Lodi आठ पानिपर and captured Delhi and Aagra और उसके बाद 1526 में उन्होंने defeat किया defeated उन्होंने दिल्ली के सुल्तान को defeat किया that is Ibrahim Lodi को उन्होंने हराया और आठ इब्राहिम Lodi को उन्होंने कहां हराया था पानिपर को इब्राहिम Lodi को उन्होंने पानिपर में हराया और उन्होंने capture क्या किया कौन सी place को capture किया दिल्ली और आगरा की places को उन्होंने capture कर लिया and table 1 table 1 chart some of the measures companions of the Mughal पीछे जो table 1 है describe किया गया है इसमें कुछ Mughal emperors के बारे में define किया है कि कब कितने राज किया था and see if you can notice any long term pattern आप इसको ध्यानते पड़ेगेगा और इसमें देखिएगा कोई long term pattern है जितने कोई ऐसा कुछ है जो long term pattern भी हुआ हो and you will notice for example आप notice करेंगे for example that the Afghans were an immediate threat to Mughal authority for example अगर example लें तो आप notice करेंगे जो Afghans थे जो Afghans थे वो Mughal authority के लिए एक खत्रा बन गए थे जो Afghans थे जो Afghans थे वो immediate एक अचानक थे खत्रा बन गए थे Mughal authority के लिए and note the relationship between the Mughal and the Ahum see also chapter 4, 7 में आप देखेंगे कि Mughal और Ahum Mughal और Ahum में sick sick and sick and mewar sick and mewar में and marwar marwar भी कि एम relations को आप देखेंगे और आप इन relations को गवर भी करेंगे मुगल और एहम में मुगल और अहों में सिक्को और मिवाड में फिर मरवाड इस सबके relationship को आप ध्यान से देखेंगे chapter 7, chapter 8 and chapter 10 this how was Himayu's relationship was how was Himayu's relationship saavet Iran how was Himayu's relationship with saavet Iran different from Akbar जो Himayu का relationship relation था saavet Iran से वो saavet Iran से Akbar और Himayu के समद्ध में क्या अंतर था you can say how was relationship उनका जो saavet Iran से था वो Akbar ते केथे different था did the annexation of Golkunda and Bijapur in Oranjeev's region and hostility in the Deccan क्या Oranjeev के जो रिंद्ध के जो शाशनकाल में Golkunda और Bijapur के Golkunda और Bijapur के annexation अधिकरन से डकन में यूद का अंतर उपाया क्या ऐसा हुआ था कि did the annexation जो annexation था जो अधिकरन के जी पे कब्दा करना और Golkunda और Bijapur in Oranjeev's के शाशनकाल में क्या उनके शाशनकाल में ऐसा हो ना उनके hostility in Deccan क्या डकन के यूद में उनका अंतर उपाया था क्या डकन के यूद में वो हार गए थे that figure 3 figure 3 Mughal Army on company Mughal Army कहा जारी अभी आन पर figure 4 क्या कह रहा है figure 4 cannons were an important edition in the 16th century warfare बाबर used बाबर used them effectively in the first battle of Pani Pats cannon जो तोपे थी उनका यूद किया जाने लगा था 16th century में यूद करनी के लिए 16th century में लडाई के लिए तोपो का इस्तमाल पहली बार होने लगा था और बाबर ने इसका जो यूद सा पहली बार पारीपेस की लडाई में इसको बहुत अच्छे से यूज किया था और जो तोपे थी फायराम फॉर्स टाइम यूज किया गया था उस रीजर में सरचाइड गुजरात में मलवा देकर and वो उस यूज बाबॉर इस अरली 16th century अरली 16th century में भी बाबॉर ने इसको यूज किया था और बाबॉर ने इसको यूज किया then table one मुगल एम्परर मुगल एम्परर major companions and even मतलब कुछ रमुक अभियान और घटनाए है इसमें क्या कहा गया है पहला है बाबर बाबर 1526 से 1530 तक उन्होंने उनकी life की मतलब 1526 से 1530 तक उन्होंने क्या क्या किया 1526 में उन्होंने इब्राहिम लोधी को हराया था और इस अफगान सपोर्टर आज पानीपत और उनके इब्राहिम लोधी को हराया और जो उनके अबिगान सपोटर से, इब्राहिम लोदी की जो अबिगान सपोटर से उनको भी पानिपद में हराया And 1527 में उन्होंने defeat किया Rana Sangha को उन्होंने किसको defeat किया था? Rana Sangha को वो Rajput Ruler And allies at Khanuwa उन्होंने 1527 में क्या किया था? Khanuwa में Rana Sangha, Rajput Rajao और उनके supporters को या उनके allies को, समर्थ को भी हराया था And 1528 में defeated the Rajput at Chandiri उन्होंने Rajput को हराया था? Chandiri में तो Rajput को कहा हराया? Chandiri में अपनी मृत और established control over Agra and Delhi before his death मतलब before his death, मरने से पहले उन्होंने Agra और Delhi पर अपना कबदा कर लिया था And next, बावर के बाद हुमायू जो हुमायू थे, हुमायू ने 1530 से 1540 and 1555 से 1556 तब अपना work किया था And after that उन्होंने क्या किया? हुमायू divided his inheritance according to the bill of his father उन्होंने अपने वसीयत के according की, अपने पिता की वसीयत के according की अपनी जैजात का बटवारा किया था And his brother was each given a provenance और उनके सारे भाईयों को एक-एक provenance divide किया था एक-एक provenance divide किया था, एक-एक प्रांच सबको दिया गया था और the ambitions of his brother, मिर्दा कामरन मिर्दा कामरन, वीके हुमायू's cause against a vegan competitor उनके जो भाई थे, मिर्दा कामरन की, मिर्दा कामरन की जो ambitions थे उनके कारण हुमायू, हुमायू अपने अगगान, हुमायू अपने अगगान, कॉम्पेटीटर के सामने वीक पड़ गए थे जो उनके ब्रदर मिर्दा कामरन थे, उनके ambitions के कारण, जो हुमायू थे, वो भीक पड़ गए थे, अपने अपने अगगान कॉम्पेटीटर्स थे चेर खान, जो चेर खान थे, उन्होंने क्या किया, हुमायू को दो बार हराया था, और दो बार किसमें हराया था? एड चौसा में हरा है था 1539 में और 1540 में कहा हरा है था कन्योज में and forcing him to flee to Iran और ने force किया कि आप यहां से भाग जो भागा दिया उन्हें और कहा कि तुम एरान चले जो किसने उनको हरा है था? शेर खान ने उनको दो बर हरा है 1539 में हरा है and 1540 में हरा है और उन्होंने कहा कि तुम यहां से चले जो एरान और इन एरान हुमाईू रिसीवट हैंप साविश्या और एरान में हुमाईू की हैंप किसने की थी? सफावेश शाने उनकी हैंप की and he recaptured दिल्ली in 1555 but died the next year after an accident in the building उन्होंने फिर capture किया दिल्ली को 1555 में but वो next year ही उनकी death हो गई क्योंकि एक accident हो गया था building में एक accident हो गया था building में इसके कारण हुमाईू की death हो गई थी and after that अकबर अकबर का क्या था? 1556 से 1605 1556 से 1605 first इमने बाबुर के बारे मुट पढ़ा second हुमाईू and the third is अकबर 1556 से 1605 अकबर वो 13 year old when he became emperor अकबर 13 years की थे जब वो emperor बने सम्राद बने and his ridge can be divided into three periods जो उनका शाशन काल था ridge जो उनका शाशन काल था उनने three periods में divide किया गया था and first क्या था 1556 to 1570 and 1556 to 1570 में अकबर बिकेब independent of the region and other members of his domestic staff अकबर जो थी 1556 और 1570 के जो मेडर में अकबर ने अपने region अकबर ने अपने संरक्षन बैरब खार और अपने domestic staff अपने domestic staff से और अकबर अपने बैरब खार और domestic staff से स्वतंत्र हो गया और स्वतंत्र हो गया आजाद हो गया अकबर independent हो गया region बैरब खार से और जो उसके other members से domestic staff से वो बिलकुल आजाद हो गया Then, military companions were lodged against the Suri and other Aga, against the neighboring kingdoms of Malwa and Godwana, and to suppress the revolt of his half-brother Mirza Hakim and the Utpigas. And in 1568, the Shishoghia capital of Chittor was seized, and in 1569, ran Thumball. Means की क्या हुआ? जब वो आजाद हो गए, एक independent बन गए, Baron Khan, और domestic staff थे, तो उसने क्या क्या? उन्होंने क्या? उसने सूरी और अन्य अफगा, सूरी और अधर जो अफगान थे, उनके उन्होंने military companion को launch किया, किसके खिलाब? सूरी और अधर अफगान के खिलाब, उन्होंने अपने military को एकटा किया, launch किया. अगेंज दर neighboring kingdom, उन्होंने सूरी के और अधर अफगान के अगेंज इसको खड़ा किया, फिर उन्होंने किसके against किया? नेबरिंग kingdom, जो उनके neighbor की kingdom से मालवा और बोनवाना के और उन्होंने फिर क्या किया और उन्होंने सप्रेस किया रिवॉल्ड को दबा दिया रिवॉल्ड ओफिस जो उनके हाफ ब्रदर से मिर्जा हाकिम और उजबेगस के उनको भी उन्होंने दबा दिया और आफ्टर दैट 1568 में शिशोदियों की राज़दानी चित्ताओर और 1569 में रंट थंबोर पर कबदा कर लिया रंट थंबोर पर उन्होंने फिर कबदा कर लिया उन्होंने अपने military को थापी आँ उन्होंने अपने military को काफी training भीथी उन्होंने सूरी और अधर अफगान और अपनी नेबरिंग जो स्टेट जो के मालवा गुंटवाना तदा अपने सौतेले भाई मिर्दा हाकिप और उजबेगों के विरोध को दबाने के लिए सैन ने अभियान चलाया था मिलिटरी कमपैरियन उन्होंने चलाय था और 1568 में शिशोदियो की राजानी चितोर और 1569 में रेट थमबोर पर कबदा कर लिया और 1570 और 1585 में 1570 और 1585 में मिलिटरी कमपैरियन इन गुजराच वो फॉलोड वाई कमपैरियन इस इन बिहा बेंगार अन उरिसा और इस कमपैरियन वो कॉंप्लिकेटेड बाई 1579-1580 रिवॉल्ड इन सपोर्ट और मिर्दा हागे क्या हुआ 1570 और 1585 के 1570 और 1585 में जो मिलिटरी कमपैरियन थे उन्होंने क्या क्या गुजराच के विरूद उन्होंने गुजराच के विरूद मिलिटरी कमपैरियन के को स्टार्ट कर दिया और कह सकते हो सैनिक कर दिया और इन कमपैरियन के से पहले उन्होंने क्या गया था बिहार, भंगाज और उड़िसा में भी कमपैरियन चला था जिने 1579 और 18 में मिर्दा हाकिम के पक्ष पे हुए विद्रो ने और जटे कर दिया मीज कि ये जो विद्रो हो रहे थे वो काफी complicated हो गया था उन्होंने military companion चलाय था गुजरा और उनको follow कर रहे थे followed by the companion मतलब ये जो उन्होंने गुजरात में चलाया वो follow किया जा रहा था बिहार और बंगाल और उडिसा में भी ये companion चलाय जा रहे थे लेकिन ये जो अभियान थे वो complicated हो गया क्योंकि इससे पहले भी मिर्जा हागी में revolt हुआ था उसके कारण इसमें problem आ रही 1579 से 1518 and after that 1585 से 1605 expansion of अगवर empire क्या हुआ इस टाइप पे उनका जो empire था वो expand होने लगा और जो उनूने अभियान, companions were launched in the northwest और जो अभियान था उनका northwest side launched हो गया अन northwest side उनका launched हो गया अभियान और सफा विदो क्या किया उनूने? सफा सफा विदो को उनने क्या किया? उन्होंने कांधार वर सीज़ फ्रम दी सफ़ा विदि और कश्मीर वर अनेक्स्ट और और काबुल आफ्र दी देर तो मिर्दा हाके और कंपैनेंस इन देकेंस स्टार्ट और बेरार, खंदेश और पार्ट और अमतनगर वर अनेक्स्ट मीज क्या हुआ कि उन्होंने अब अभियान तो चला लिया था और सफ़ा विदो को हराकर कांधार पर कबदा किया उन्हें सफ़ा विदो कांधार किया कांधार पर कबदा कर लिया और कश्मीर को भी उसमें कबदे में जोड लिया और जो मिर्दा हाकिम थी मिल्दा हाकिन के मरने के बाद काबूल को भी उसने अपने राज में मिला दिया और दक्कन में उन्होंने कम्पैनियन की शुरुबात कुई और बरारा, खादेश, एहमत अगर के कुछ पार्ट को भी उसने अपने राज में मिला लिया इसने अपने राज में क्या किया सब को इसने अपने राज में मिला लिया In the last year of his अकबर was distracted by the rebellion of Prince Salim The future emperor जहां की क्या हुआ कि अपने रिच्म के अंतिम वर्षों में अपने शाशन के last years में अकबर की जो अकबर का जो रिच्म था वो राज कुमार सलीम के विद्रोहों के कारण लड़ ख़़ा जो अकबर ने इतना बड़ा सत्ता ख़़ा कर दिया था वो राज कुमार सलीम सलीम के सलीम ने विद्रोहों किया और उसके कारण ये क्या हुई ये लड़ ख़़ाने लगी और यही सलीम आगे चलकर सम्राठ जहांगीर कहला है और यही सलीम आगे चलकर क्या कहला है? सम्राठ जहांगीर And after that हम क्या पढ़ेंगे? जहांगीर जहांगीर का 1605 to 1627 इन्होंने भी क्या किया? Military Companion इन्होंने भी स्टार्ट कर दिया By Aqbar Kanti Nude और जहांगीर ने अकबर के जो Military Companion को आगे बढ़ा है The Shishodhiyah Ruler of Maywaad Amar Singh Accepted Mughal Survey जो Amar Singh थे Maywaad के जो Shishodhiyah Ruler थे उन्होंने रूलर शishodhiyah कौन थे? Amar Singh थे उन्होंने मुगलों की उन्होंने क्या कहा? कि ठीक है? मुझे Accepted Mughal की Survey मुझे Accepted Mughal की Survey Then Less successful companions against the Sikhs The Ahog And the Ahm Ahmad Nagar Follow मतलब क्या हुआ? जहागीर के शाषिन के अंतिर्व बर्षों में Sorry उन्होंने क्या किया? इसके बाद Sikhpo, Ahmoh और Ahmad Nagar के खिलाफ अभियान चलाएगए जो सफल नहीं हुआ इनके खिलाफ अभियान तो चलाएगए लेकिन यह less successful हुआ यह क्या हुआ? Less successful हुआ आज प्रेंस कूरा जो प्रेंस कूरम थे उन्हेंने क्या किया? The future emperor शाजा जो प्रेंस क्यूरम तेंग जो future emperor शाह जहां रिवेड इन लास्ट यर ओफ इस रेज्म अफ़र्स अफ़र्स अफ नूर जहां शागीर्स वाइस तू Marginalize him वर Unsexive क्या हुआ? जहागीर के शाशन के लास्ट टाइम में मतलब लास्ट यर में राजकुमार खूरम जो बाद में समराट शाह जहां कहला है जो राजकुमार खूरम थे वो आगे चलकर शाह जहां कहला है जो अतफल रहे क्या हुआ? जो शाजादे उनके जो पूरम उन्होंने भी लास्ट यर में उनका विद्रो करना स्टार्ट कर दिया और जो नूर जहां थी जो जहागीर की वाइब थी उन्होंने क्या किया? कई बार उनको मारने की पोशिश जहागीर की वाइब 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 मुगल कमपाइन continue in the dakin under sharja और अफ्गान जो मुगल दककन में क्या हो रहा था दककन में sharja के मुगल कमपाइन चल रहे थे ये continue हो रहे और ये दककन में चलने लगे शाजा के कमपाइन अभियान को चलाय जा रहा था The Afghan noble Khan Jahan Lodi Khan Jahan Lodi rebel and was defeated क्या हुआ कि Afghan Abhijad Khan Jahan Lodi ने rebel किया, विद्डो किया और वो हार गया And companions were lost again, Ahmed Nagar जो अभियान चलाने लगा, जो अभियान चलाया जा रहा था वो Ahmed Nagar के विरूद था, उसके against था The bundels were defeated and ओर्चा थी Bundels were defeated and ओर्चा थी, बुन्देल को defeat किया गया Bundels को हराए गया, उनकी हार हुई और ओर्चा पर कब्दा कर लिया गया And ओर्चा पर कब्दा कर लिया गया In the North West, the companion to seize बल्खा from the Ujbeg was unsuccessful And कंदार was lost to the सफावे क्या हुआ था, कि जो नौर्थ वेस्ट है, नौर्थ वेस्ट में बल्ख पर कब्दा करने के लिए उजबेगों के विरुद अभियार है, जो unsuccessful रहा और उसका result क्या आया? उसका result आया, कंदार सफाविदों के हाथ में चला गया जो कंदार को जीता गया था, वो फिर से सफाविदों के हाथ में चला गया और in 1632, एहमद नगर वस फाइनली एंडेक्ट आन्डी बीजापुर्ट फोर्से सूर्ट पॉर्टी 1632 में, क्या हुआ एहमद नगर को मुगलों के राज में मिला लिया गया एहमद नगर को क्या किया गया, मुगल एक्पेरर में मिला लिया गया और वीजापुर की सेनाओं ने सुला के लिए, पीस के लिए, सुला के लिए निवेदन किया बीजापुर की government ते क्या क्या, बीजापुर के सेनाओ ने सुलय के लिए निवेदन किया And in 1657 से 1658 में there was a conflict over succession among us शाह जहासन 1657 से 1658 में conflict हो गया था कि कौन राजगर्दी पे बैठेगा जगरा शुरू हो गया और किसके किसके बीच में? शाह जहां के बच्चों के बीच में जगरा शुरू हो गया कि हम बैठेगे राजगर्दी पे तो हम बैठेगे And after Orange Ape was victorious and his three brothers including Orange Ape जीत गया और उसके जो three भाई थे उसमें Dara Shikob Dara Shikob including Dara Shikob was killed and Dara Shikob was killed and उनके शाह जहां was imprisoned for the rest of his life in आगरा क्या किया गया और दारा Shikob समेश उनके तीनों भाईयों को मार दिया गया और शाह जहां को उसकी पूरी जिन्दिगी तहाँ पे आगरा के जेल में बितानी पड़ी आगरा के जेल में बितानी पड़ी आगरा के जेल में बितानी पड़ी और जेट शिफिटी इफ तू सेंटीन हंड़ेट सेंटीन इस नौर्थ इस नौर्थ इस में क्या किया गया आगरा अगरा गया लेकिन उन्होंने शिक्सी इफिटी में दुबारा रिबैलियन किया उसका विद्रोग करना स्टार्ट कर दिया और कम्पैने इफिदी नौर्थ वेस्ट अगेंस धाई्स अगेंस दुटल इस अगेंस अगेंस दुस्व जाई अनक्या किया गया जो भ्यान चलाय गया नौर्थ वेस्ट में अगेंस तू जेखिला यूसफ दाई और सिको के खिलाब जो भ्यान चलाए जा रहे थी वो temporarily successful थी और मुगल intervention in the succession and internal politics of the राठोर राजपुतों मरवाद led to their rebellion क्या हुआ? इसका कारण था कि मरवाद के राठोर राजपुतों ने मुगलों के खिलाब विद्रो करना साथ कर दिया मुगलों के खिलाब विद्रो करना साथ कर दिया मरवाद के राठोर राजपुतों and companions against Maratha Chief Saint Shivaji were initially successful but Aurang James himself an independent king and resumed his companions against the मुगल उन्होंने क्या क्या? इसका जो reason था उनकी जो internal political चीज़े थी और succession के मतलों में मुगलों का हस्तिशिप होना स्टार्ट हो गया था निये कि मुगल अब उसमें उनके internal बातों पे interfere करने लगे थे and after that जो मुगल इंटर्वेंशन था मुगल इंटर्फेर करने लगे थे उनके उत्रादीकारी को लेकर internal quality राठोर राजपूतों मुगलों के खिलाफ इसलिए मरवाड के राठोर ने राजपूतों के खिलाफ वित्रों किया था और मराठा सरदार शिवाजी के विरुद में मुगल अभियान प्रारंभ में जो मराठा सरदार थे वो शिवाजी के विरुद में जो मराठा सरदार थे वो शिवाजी के विरुद में मुगल अभियान स्टार्ट कर रहे थे और लेकिन परंथु औरंग जेब ने शिवाजी का अपमान किया औरंग जेब ने शिवाजी का अपमान किया और शिवाजी आगरा सिर्फ मुगल कैद खाने से भाग निकले औरग जेब ने शिवाजी का अपमान किया और जो शिवाजी थे वो आगरा के मुगल कैद खाने से भाग निखे औरग जेब इंसल्टेट शिवाजी और शिवाजी और शिवाजी अज़से इसकेट रम आगरा and declared himself as independent case and resume a companion against the मुगल और अपने आपको नूने एक अजाद राजा डिफाइन किया और रिजूम फिर ते अभियान चलाना start किया मुगलों के खिलाए प्रेंस प्रेंस अखबर रिवेंज अगेंस ओरंजी and received support from the Maratha and the decade sultanate प्रेंस प्रेंस जो राजकुमर अगबर ने औरंजेब के खिलाए विरोध विद्रो किया जिससे उसे मराठो और दक्कन की सल्तनत का सहयोग मिला मतलब सपोर्ट मिला राजकुमर अगबर ने औरंजेब के विरोध विद्रो किया और जिससे उसे मराठा और दक्कन की सल्तनत का सपोर्ट मिला और यह फाइन की तू सफाविस एरान और लास्ट में वो सफाविस एरान भाग गया अग्जदा वो सफाविस एरान भाग गया और आफ्टर अगबर स्रिबालियन औरंजेब सेंट आर्मी अगें देकर सल्तने और बीज़पोर बॉस एनाक्ट इन 1685 और गोल कोंड़ इन 1687 क्या हुआ कि अगबर के विद्रोग के बाद औरंजेब ने दकन के जितने भी औरंजेब ने अपनी आर्मी को का बेजा दकन सल्तनत पे बेजा अगबर ने रिबैलिन विद्रोग किया फिर भी औरंजेब नहीं माना और उसने अपनी आर्मी को डकन सल्तनत भेज लिया और उसके बाद 1685 में विजापर और 1687 में गोल कुंड़ा को मुगलो ने अपने राज में मिला लिया मुगलो ने अपने राज में मिला लिया और 1698 औरंजेब परस्नली बानेश्ट कंपैनी इन देकेट अगें दी माराथा वो स्टाटेट गोरिला वार्फेर क्या हुआ कि 1698 में औरंजेब ने दकन में माराथों को जो छापमाद दकन में माराथों को जो की क्या कर रहे थे? गोरिला वार्फेर कर रहे थे उन्होंने क्या क्या? गोरिला वार्फेर मतलब छापमाद पदिती का उपेओ कर रहे थे के विरोज अभियान का प्रबंद स्वें किया means कि औरन्जेब ने personally manage किया इस companion को चलाया अभियान को चलाया decan in the decan में चलाया अगेस Maratha Maratha क्या कर रहे थे? यूरिला warfare कर रहे थे मतलब छापा माथ हर जगह हर चीज को ढूलना ढूल रहे थे उपियो कर रहे थे के विरो दुनों ने चल और लास्टे की ओर जेब और जेब बॉर्ट नॉर्ट इंडिया और लास्ट टोर। अर जेब को नॉर्ट इंडिया में जेब को जाठो और सत्नामी हो। ठफ नामियों और नोर्ट इस्ट में अहों हो और दक्कन में मराथों के विद्रों का सामना पड़ा इनको इतने सारे विद्रों का सामना करना पड़ा और जब उनके मृत्थ्ली हुए तो कौन सक्सेशन, कौन उनका उत्रधिकारी बनेगा इसके लिए उनके बेटों में क्या होने लग गए लडाईया होने लग गए उनके बेटों में क्या होने लग गए लडाईया होने लग गए कॉंफ्लेक्ट होने लग गए उनके बेटों में आद